ओम शान्ती आठ जैनिवरी दो हजार तेईस अव्यक्त बाबदादा के महावाक्य ओरिजिनल डेट तेईस एप्रिल उन्निस्सो तिराणवें निश्चे बुद्धी भव अमर भव आज बाबदादा सर्व अतीस नेही आदी से यग्य की स्थापना के सहयोगी अनेक प्रकार के आय हुए भिन-भिन समस्याओं के पेपर में निश्चे बुद्धी विजई बन पार करने वाली आदीस नेही सहयोगी अटल अचल आत्माओं से मिलन मनाने आई हैं निश्चे की सबजेक्ट में पास हो चलने वाले बच्चों के पास आई हैं यह निश्चे चाही इस पुरानी जीवन में चाही अगले जीवन में भी सदा विजय का अनुभव कराती रहेगी निश्चे का अमर भव का वर्दान सदा साथ रहे विशेश आज जो बहुत काल की अनुभवी बुजुर्ग आत्माई हैं उन्हों के याद और इसनेहे के बंधन में बंध कर बाप आई हैं निश्चे की मुबारक एक तरफ यग्ये अर्थार्थ पांडवों के किले की जो नीव अर्थार्थ फांडेशन आत्माई हैं वह भी सभी सामने हैं और दूसरे तरफ आप अनुभवी आदी आत्माई इस पांडवों के किले की दीवार की पहली इते हो फांडेशन भी सामने हैं और आदी इते जिनके आधार पर यह किला मजबूत बन विश्व की छत्र चाया बना वह भी सामने हैं तो जैसे बाप ने बच्चों के इस नहे में जी हजूर हाजिर करके दिखाया ऐसे ही सदा बाप दादा और निमित आत्माओं की शिरीमत वा डायरेक्शन को सदा जी हाजिर करते रहना कभी भी वियर्थ मनमत वा परमत नहीं मिलाना हाजिर हजूर को जान शिरीमत पर उड़ते चलो समझा अच्छा मधुबन निवासियों को सेवा की मुबारक देते हुए बाप दादा बोले अच्छा विशेश मधुबन निवासियों को बहुत बहुत मुबारक हो सारा सीजन अपनी मधुरता और अथक सेवा से सर्व की सेवा के निमित बने तो सबसे पहले सारी सीजन में निमित सेवा धारी विशेश मधुबन निवासियों को बहुत बहुत मुबारक मधुबन है ही मधु अर्थार्त मधुरता तो मधुरता सर्व को बाप के सनहे में लाती है इसलिए चाहें हौल में हो, चाहें चले गए हो लेकिन सभी को विशेष एक एक डिपार्टमेंट को बाप दादा विशेष मुबारक सेवा की दे रहे है और सदा अथक भव मध्धुर भव के वर्दानों से बढ़ते उड़ते चलो अव्यक्त बाबदादा की पर्सनल मुलाकात पहला अलबेलापन कमजोरी लाता है इसलिए अलर्ट रहो सभी संगम युगी स्रेष्ठ आत्माई हो ना संगम युग की विशेष्टा क्या है जो किसी भी युग में नहीं है संगम युग की विशेष्टा है एक तो पृत्यक्ष फल मिलता है और एक का पदम गुणा प्राप्ती का अनुभव इसी जनम में ही होता है प्रत्यक्ष फल मिलता है न? अगर एक सेकेंड भी हिम्मत रखते हो, तो मदद कितने समय तक मिलती रहती है? किसी एक की भी सेवा करते हो, तो खुशी कितनी मिलती है? तो एक की पदम गुणा प्राप्ती अर्थार्त प्रत्यक्ष फल इस संगम पर मिलता है? तो ताजा फ्रोट खाना अच्छा लगता है न? तो आप सभी प्रत्यक्ष फल अर्थार्त ताजा फल खाने वाले हो, इसलिए शक्ती शाली हो, कमजोर तो नहीं है न? सब पावरफुल हैं, कमजोरी को आने नहीं देना, जब तंदुरुस्त होते हैं, तब कमजोरी स्वत्हे खतम हो जाती है, सर्व शक्तिवान बाप द्वारा सदा शक्ती मिलती रहती है, तो कमजोर कैसे होंगे? कमजोरी आ सकती है, कभी गलती से आ जाती है, जब कुम्ब करण की नेंद में अलबेले होकर सोजाते हो, तब आ सकती है, नहीं तो नहीं आ सकती है, आप तो अलट हो न, अलबेले हो क्या, सभी अलट है, सदा अलट है, संगम युग में बाब मिला, सब कुछ मिला, तो अलट ही रहेंगे न, जिसको बहुत प्राप्तियां होती रहती हैं, वो कितना अलट रहते हैं, रिवाजी बिजनिसमेन को बिजनिस में प्राप्तियां होती रहती हैं, तो अलबेला होगा, यह अलर्ट होगा, तो आपको एक सेकंड में कितना मिलता है, तो अलबेले कैसे होंगे, बाप ने सर्व शक्तियां दे दी, जब सर्व शक्तियां साथ हैं, तो अलबेला पन नहीं आ सकता है, सदा होशियार, सदा खबरदार रहो, यूके को तो बाप दादा कहते ही हैं, ओके, तो जो ओके बिल्कुल ठीक होगा, वह जब अलर्ट होगा, तब तो ओके होगा ना, फाउंडेशन पावरफुल है, इसलिए जो भी टाल टालियां निकली हैं, वह भी स्रक्तिशाली हैं, विशेश बाप दादा ने, ब्रह्मा बाप ने, अपने दिल से, लंडन का पहला फाउंडेशन डाला है, ब्रह्मा बाप का विशेश लाडला है, तो आप पिर्त्यक्ष फल के सदा अधिकारी आत्माई हो, कर्म करने के पहले फल तैयार है ही, ऐसे ही लगता है न, या मेहनत लगती है, नाचते गाते फल खाते रहते हो, वैसे भी डबल विदेशियों को फल अच्छा लगता है न, बाप दादा भी, यू के अर्थार्थ सदा ओके रहने वाले बच्चों को देख हरशित होते हैं, अपना यह टाइटल सदा याद रखना, ओके, यह कितना बढ़िया टाइटल है, सभी सदा ओके रहने वाले और ओरों को भी अपने चहरे से, वानी से, व्रत्ती से ओके बनाने वाले, यही सेवा करनी है न, अच्छा है, सेवा का शौक भी अच्छा है, जो भी जहां से भी आए हो, लेकिन सभी तेवर पुर्शारती और उड़ती कलावाले हो, सबसे ज्यादा खुश कौन रहता है, नशे से कहो मैं, सिवाए खुशी के और है ही क्या, खुशी ब्रामन जीवन की खुराक है, खुराक के बिना कैसे चलेंगे, चल रहे हो, तो खुराक है तभी तो चल रहे हो ना, स्थान भी बढ़ रहे हैं, देखो पहले तीन पैर प्रत्वी लेना बड़ी बात लगती थी, और अभी क्या लगता है, सहज लगता है न, तो लंडन ने कमाल की है न, अभी पचास एकर जमीन मिली है, हिम्मत दिलाने वाले भी अच्छे हैं, और हिम्मत रखने वाले भी अच्छे हैं, देखो, आप सबकी उंगली नहीं होती, तो कैसे होता, तो सभी यूके वाले लकी हैं, और उंगली देने में बहदुर हैं, दूसरा, अपनी सर्व जिम्मेवारियां बाप को देकर बेफिकर बादशाहा बनो, सदा अपने को बेफिकर बादशाहा अनुभव करते हो, या थोड़ा-थोड़ा फिकर है, क्योंकि जब बाप ने आपकी जिम्मेवारी ले ली, तो जिम्मेवारी का फिकर क्यों? अभी सिर्फ रिस्पॉन्सिबलिटी है, बाप के साथ-साथ चलते रहने की, वह भी बाप के साथ-साथ हैं, अकेले नहीं, तो क्या फिकर है? कल क्या होगा, ये फिकर है? जौब का फिकर है? दुनिया में क्या होगा, ये फिकर है? क्योंकि जानते हो कि हमारे लिए जो भी होगा, अच्छा होगा. निश्चे है ना? पक्का निश्चे है या हिलता है कभी? जहां निश्चे पक्का है, वहां निश्चे के साथ विजय भी निश्चित है. ये भी निश्चे है ना? कि विजय हुई पड़ी है? या कभी सोचते हो कि पता नहीं होगी या नहीं क्योंकि कल्प कल्प के विजई हैं और सदा रहेंगे ये अपना यादगार कल्प पहले वाला अभी फिर से देख रही हो इतना निश्चे है ना कि कल्प कल्प के विजई है इतना निश्चे है कल्प पहले भी आप ही थे या दूसरे थे तो सदा यही याद रखना कि हम निश्चे बुद्धी विजई रतन है ऐसे रतन हो जिन रतनों को बाप दादा भी याद करते है ये खुशी है ना बहुत मौज में रहते हो न इस अलोकिक दिव्यस रेस्ट जनम की और अपने मदुबन घर में पहुँचने की मुबारक तीसरा बाप और आप ऐसे कमबाइन रहो जो कभी कोई अलग ना कर सके सभी अपने को सदा बाप और आप कमबाइन हैं ऐसा अनुभव करते हो जो कमबाइन होता है उसे कभी भी कोई भी अलग नहीं कर सकता आप अनेक बार कमबाइन रहे हो अभी भी हो और आगे भी सदा रहेंगे ये पक्का है तो इतना पक्का कमबाइन रहना तो सदेव इसमरती रखो कि कमबाइन थे कमबाइन हैं और कमबाइन रहेंगे कोई की ताकत नहीं जो अनेक बार के कमबाइन स्वरूप को अलग कर सके तो प्यार की निशानी क्या होती है कमबाइन रहना क्योंकि शरीर से तो मजबूरी में भी कहां कहां अलग रहना पड़ता है प्यार भी हो लेकिन मजबूरी से कहां अलग रहना भी पड़ता है लेकिन यहां तो शरीर की बात ही नहीं एक सेकेंड में कहां से कहां पहुँच सकते हो आत्मा और परमात्मा का साथ है परमात्मा तो कहां भी साथ निभाता है और हर एक से कमबाइंड रूप से प्रीत की रीती निभाने वाले है हर एक क्या कहेंगे मेरा बाबा है या कहेंगे तेरा बाबा है हर एक कहेगा मेरा बाबा है तो मेरा क्यों कहते हो अधिकार है तब ही तो कहते हो प्यार भी है और अधिकार भी है जहां प्यार होता है वहां अधिकार भी होता है अधिकार का नशा है ना कितना बड़ा अधिकार मिला है इतना बड़ा अधिकार सत्युग में भी नहीं मिलेगा किसी जनम में परमात्म अधिकार नहीं मिलता प्राप्ति यहां है प्रालब्ध सत्युग में है लेकिन प्राप्ति का समय अभी है तो जिस समय प्राप्ति होती है उस समय कितनी खुशी होती है प्राप्त हो गया फिर तो कौमन बात हो जाती है लेकिन जब प्राप्त हो रहा है उस समय का नशा और खुशी अलोकिक होती है तो कितनी खुशी और नशा है क्योंकि देने वाला भी बेहद का है तो दाता भी बेहद का है और मिलता भी बेहद का है तुम मालिक किसके हो, हद के या बेहद के तीनों लोक अपने बना दिये हैं मूल वतन, सुक्ष्म वतन हमारा घर है और इस थूल वतन में तो हमारा राज्य आने वाला ही है तीनों लोकों के अधिकारी बन गए तो क्या कहेंगे, अधिकारी आत्माई कोई अप्राप्ती है तो क्या गीत गाते हो पाना था वह पालिया अभी कुछ पाने को नहीं रहा तो ये गीत गाते हो या कोई अप्राप्ती है पैसा चाहिए, मकान चाहिए नेता की कुरसी चाहिए कुछ नहीं चाहिए क्योंकि कुर्सी होगी तो भी एक जनम का भी भरोसा नहीं और आपको कितनी गैरंटी है 21 जनम की गैरंटी है गैरंटी कार्ड माया तो चोरी नहीं कर लेती है जैसे यहां पासपोर्ट खो लेते हैं तो कितनी मुश्किल हो जाती है तो गैरंटी कार्ड माया तो नहीं ले लेती है छूपा छुपी करती है फिर आप क्या करते हो लेकिन ऐसे शक्तिशाली बनो जो माया की हिम्मत नहीं चौथा हर कर्म त्रिकाल दर्शी बनकर करो सभी अपने को तक्त नशीन आत्माई अनुभव करते हो अभी तक्त मिला है या भविश्य में मिलना है क्या कहेंगे सभी तक्त पर बैठेंगे दिल तक्त बहुत बड़ा है दिल तक्त तो बड़ा है लेकिन सत्युग के तक्त पर एक समय में कितने बैठेंगे तक्त पर भले कोई बैठे लेकिन तक्त अधिकारी रॉयल फैमली में तो आएंगे न तक्त पर इकठे तो नहीं बैठ सकेंगे इस समय सभी तक्त नशीन है इसलिए इस जनम का महत्व है जितने चाहें जो चाहें दिल तक्त नशीन बन सकते है इस समय और कोई तक्त है कौन सा है? अकाल तक्त आप अविनाशी आत्मा का तक्त ये भ्रकुटी है तो भ्रकुटी के तक्त नशीन भी हो और दिल तक्त नशीन भी हो डबल तक्त है न? नशा है कि मैं आत्मा भ्रकुटी के अकाल तक्त नशीन हूं तक्त नशीन आत्मा का स्वव पर राज्य है इसलिए स्वराज्य अधिकारी है स्वराज्य अधिकारी हूँ यह स्मृती सहज ही बाप द्वारा सर्व प्राप्ती का अनुभव कराईगी तो तीनों ही तक्त की नौलेज है नौलेजफुल हो ना पावरफुल भी हो या सिर्फ नौलेजफुल हो जितने नौलेजफुल हो उतने ही पावरफुल हो या नौलेजफुल अधिक पावरफुल कम Knowledge में ज्यादा हुश्यार हो Knowledgeful और Powerful दोनों ही साथ साथ तो तीनों तक्त की सम्रती सदा रही ज्यान में तीन का महत्व है त्रिकाल दर्शी भी बनते हैं तीनों काल को जानते हो या सिर्फ वर्तमान को जानते हो कोई भी कर्म करते हो तो त्रिकाल दर्शी बनकर कर्म करते हो या सिर्फ एक दर्शी बनकर कर्म करते हो क्या हो एक दर्शी या त्रिकाल दर्शी तो कल क्या होने वाला है वह जानते हो कहो हम यह जानते हैं कि कल जो होगा वह बहुत अच्छा होगा ये तो जानते हो ना तो त्रिकाल दर्शी हुए ना जो हो गया वो भी अच्छा जो हो रहा है वह और अच्छा और जो होने वाला है वह और बहुत अच्छा यह निश्चे है ना कि अच्छे से अच्छा होना है बुरा नहीं हो सकता क्यों अच्छे से अच्छा बाप मिला अच्छे से अच्छे आप बने अच्छे से अच्छे कर्म कर रही हो तो सब अच्छा है न, कि थोड़ा बुरा, थोड़ा अच्छा है जब मालूम पड़ गया कि मैं स्रेष्ट आत्मा हूँ तो स्रेष्ट आत्मा का संकल्प, बोल, कर्म अच्छा होगा न तो सदा यह समरती रखो, कि कल्यान कारी बाप मिला, तो सदा कल्यान ही कल्यान है बाप को कहते ही हैं विश्व कल्यान कारी और आप मास्टर विश्व कल्यान कारी हो तो जो विश्व का कल्यान करने वाला है उसका अकल्यान हो ही नहीं सकता इसलिए यह निश्चे रखो कि हर समय, हर कारिय, हर संकलप कल्यान कारी है संगम युग को भी नाम देते हैं कल्यान कारी युग तो अकल्यान नहीं हो सकता तो क्या याद रखेंगे जो हो रहा है वह अच्छा और जो होने वाला वह बहुत-बहुत अच्छा तो यह इस मृति सदा आगे बढ़ाती रहेगी अच्छा सभी कौने कौने में बाप का जढ़ा लहरा रहे हो सभी बहुत हिम्मत और तेवर पुरशार्थ से आगे बढ़ रहे हो और सदा बढ़ते रहेंगे फ्यूचर दिखाई देता है न? कोई भी पूछे आपका भविश्य क्या है? तो बोलो हमको पता है बहुत अच्छा है अच्छा, वर्दान अपने मस्तक पर स्रीष्ट भाग्य की लकीर देखते हुए सर्व चिन्ताओं से मुक्त बेफिकर बाद्शाहा भव बेफिकर रहने की बाद्शाही सब बाद्शाहियों से स्रीष्ट है अगर कोई ताज पहन कर तक्त पर बैठ जाए और फिकर करता रहे तो यह तक्त हुआ या चिन्ता? भाग्य विधाता भगवान ने आपके मस्तक पर स्रीष्ट भाग्य की लकीर खीच दी बेफिकर बाद्शाहा हो गए तो सदा अपने मस्तक पर स्रीष्ट भाग्य की लकीर देखते रहो वहा मेरा स्रीष्ट इश्वरिय भाग्य इसी फखुर में रहो तो सब फिकरातें चिन्ताएं समाप्त हो जाएंगी स्लोगन एकाग्रता की शक्ति द्वारा रूहों का आवहान कर रूहानी सेवा करना ही सच्ची सेवा है ओम शंती